तो हिंदुस्तानी शायरी में जब हिंदी और उर्दू एक साथ मिले तो इमरान प्रतापगढ़ी जैसा एक शख्स होता है, और जब शायरी और सियासत मिले तब इमरान प्रतापगढ़ी जैसा कोई शख्स होता है। अच्छा, एक बात बताइए, आप लोगों ने आग और पानी को एक साथ देखा है? स्टेज पे देखिए, आग और पानी आपको एक साथ दिखाई देंगे।
ये एक्चुअली फैसला नहीं कर पा रहे हैं कि आग कौन है और पानी कौन है।
ये आप पर छोड़ते हैं, अंत में पूछेंगे कि कौन किसे आग मानता है, किसे पानी। लेकिन पहला प्रश्न यही है कि इमरान जी, अगर मैं सही हूं तो आपके पिता चाहते थे आप डॉक्टर बने।
हाँ बिल्कुल, वो चाहते थे कि डॉक्टर बनूं और जब मैं शायरी की राह पर निकला तो उन्हें लगा कि लड़का ख़राब हो गया।
और देखिए, लिटरेचर में इन्होंने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की, शायरी को पेशा चुना और फिर अब सियासत का हिस्सा बन गए हैं। तो मतलब कोई पेशा आप छोड़ेंगे किसी के लिए?
हाँ,
कर क्या रहे हैं जीवन में आप?
पत्रकारिता की पढ़ाई की लेकिन छोड़ दिया, पेशा नहीं बनाया उसको। <laughs> करते तो वो भी अच्छा करते। हालांकि शायरी जब मैं कर रहा था तो सियासत को लेकर के शायरी हमेशा जो है वह एक अलग रुख रखती है और बहुत अच्छा नहीं मानती है। मैं तो जिन शायरों को सुन रहा था, बुद्धसेन शर्मा जी को, वो शेर लिख रहे थे कि आ, दिए बुझाती आंधी को भड़काती है, दिए बुझाती शोलों को भड़काती है, आंधी को भी दुनियादारी आती है, यार सियासत की गलियों में मत जाना, नागन अपने बच्चों को खा जाती है।
ओह,
तो मैं तो ये शेर सुन रहा था, लेकिन फिर लगा कि जब एक ऐसा वक्त आया कि सब कुछ सियासत ही तय कर रही हो, कलम को भी सियासत ही तय कर रही हो कि कितना लिखना है, कितना बोलना है, जब पत्रकारों के नाम एक साथ जो है वो फ्रेम करके दुनिया के सामने रखे जा रहे हो कि कवर करने वाले लोगों के नाम ये हैं, उनका भी ज़ात, उनकी भी मज़हब तय किया जा रहा हो, तो मुझे लगा कि नहीं, अब चलते हैं सियासत की दुनिया में, देखते हैं क्या कर सकते हैं। मुझे लगता है ठीक ही कर रहा हूँ यहाँ भी।
तो अब शा तो अब शायर कितना बचा है और कितना सियासतदां हो गए हैं इमरान प्रतापगढ़ी?
आ, पूरा पूरा मैं कोशिश कर रहा हूँ कि शायर और सियासतदां कितना हो जाए, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि मेरे अंदर का इंसान कितना बचा हुआ है, मैं उसको बचाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। और संवेदना के स्तर पर मुझे लगता है कि मैं कभी तन्हाई में बैठता हूँ तो खुद से आंख मिलाता हूँ तो मुझे लगता है कि यार ठीक है, अभी उतना ख़राब नहीं हुआ हूँ और कोशिश करूँगा कि कभी उतना ख़राब ना हूँ, ये अवाम से भी वादा करता हूँ।
क्या बात, क्या बात। जब तक शायर आईना में देखने के लायक रहे तब तक वो रहता है शायर, इसलिए आपके अंदर शायर तो जिंदा है। तैंतीस रैलियां, तैंतीस रैलियां आपने की है महाराष्ट्र में, तैंतीस रैलियां, थर्टी थ्री।
शायर समाज का आईना होता है। हाँ, तैंतीस महाराष्ट्र में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, रोड शो किए, झारखंड में ग्यारह रैलियां की, झारखंड ग्यारह जी।
झारखंड, झारखंड तेरह, ग्यारह।
और जाके बोलते कैसे हैं, कनेक्ट कैसे करते हैं लोगों से? मतलब एक शायर वहां खड़ा होता है या पॉलिटिशियन खड़ा होता है, कनेक्ट करना जनता से, ये हुनर क्या है?
मैं इसलिए जिंदा हूं कि मैं बोल रहा हूं, दुनिया किसी गूंगे की कहानी नहीं लिखती। लोग मुझे सुनने आते हैं, देखने नहीं। फिल्म स्टार्स आते हैं किसी पॉलिटिकल प्रोग्राम में तो लोग उनको देखने आते हैं, उनके डायलॉग सुनना है उनको। मेरे साथ यह है कि जो आवाम आती है मुझे सुनने, वो लाई हुई भीड़ नहीं होती, आई हुई भीड़ होती है। तो मुझे कनेक्ट करने में कोई दिक्कत नहीं आती, मैं उससे बात करता हूँ और उसके मुद्दों पर बात करता हूँ, शायरी के लहजे में बात करता हूँ, तो उसे अच्छा लगता है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आती कनेक्ट करने में, मुझे अच्छा लगता है।
लहजा क्या होता है वो?
शायराना।
जैसे आप इनसे कनेक्ट करके दिखाइए, ये जो ऑडियंस है, कितने युवा हैं यहाँ पर जो अभी कॉलेज में पढ़ रहे हैं और कितने लोग हैं जो शायर बनना चाहते हैं?
बहुत कम।
ये हाथ बढ़ने चाहिए, इस सेशन के अंत तक ये हाथ बढ़ने चाहिए। <laughs>
हाँ, बहुत कम तादाद है। आ, इनसे कनेक्ट करने के लिए मुझे लगता है मुझे कुछ शायरी सुनाना चाहिए। मैं शायरी सुनाता हूँ। इंकलाब का नारा होगा, इंकलाब का नारा होगा, इंकलाब का नारा होगा, पहला नाम हमारा होगा, इंकलाब होगा, पहला नाम हमारा होगा। धरती के आंसू निकलेंगे, धरती के आंसू निकलेंगे, धरती के आंसू निकलेंगे, और समंदर खारा होगा, और समंदर खारा होगा। और आप आग और पानी का जिक्र कर रही थी तो इनके नाम एक शेर के दर्पण कितना प्यारा होगा, दर्पण कितना प्यारा होगा, दर्पण कितना प्यारा होगा, जिसमें अक्स तुम्हारा होगा, जिसमें अक्स तुम्हारा होगा। और इस दौर की जो सच्चाई है कि एक अकेला क्या कर लेता, एक अकेला क्या कर लेता, एक अकेला क्या कर लेता, भीड़ ने घेर के मारा होगा, पहला नाम हमारा होगा। और सियासत में होकर भी हुक्मरानों के नाम ये शेर कि जब तारीख लिखी जाएगी, जब इतिहास लिखा जाएगा, जब तारीख लिखी जाएगी, कैसा हश्र तुम्हारा होगा, इंकलाब का नारा होगा।
क्या बात है,
बस, शुक्रिया।
क्या बात है। अब हमें समझ में आ गया कि चाहे आप आग हैं या पानी हैं, आप पानी या आग से कनेक्ट कैसे बना लेते हैं। शब्द आपकी जादूगरी की तरह हैं और आपने हमेशा इसका इस्तेमाल किया है। लेकिन मैंने आपकी बहुत शायरी पढ़ी, मुझे कई बार लगा कि इमरान के अंदर इतना दर्द क्यों है? इमरान के शब्दों में, उनकी लाइनों में दर्द बहुत झलकता है, इसकी वजह क्या है?
एक्चुअली जिस दौर में मैं बड़ा हो रहा था, मैं हिंदी साहित्य का विद्यार्थी रहा इलाहाबाद विश्वविद्यालय में, जिस दौर में मैं बड़ा हो रहा था, समाज की घटनाएं मुझ पर प्रभाव डाल रही थी। उस समय सिस्टम एक अलग तरीके से व्यवहार कर रहा था और ख़ासतौर से मैं जिस समाज से आता हूँ उस समाज के दर्द को ज़्यादा जल्दी महसूस करता हूँ क्योंकि मैं उसके बीच में रहता हूँ। मैंने उस भेदभाव को, उस सिस्टम के जुल्म सितम को करीब से देखा है और शायर हूँ तो जाहिर सी बात है कि दर्द तो है दिल में। आ, कोशिश करता हूँ, जुल्म के दौर की तारीख रकम करते हैं, इतना आसान नहीं ये काम जो हम करते हैं। काट देते हैं सदा हाथ हमारे जालिम और हम फिर उन कटे हाथों को अलम करते हैं। तो हम कोशिश कर रहे थे कि उस दर्द को महसूस करें और मीडिया जब उस दर्द को, उस जुल्म सितम को अपना हिस्सा नहीं बना रही थी, तो मेरी कोशिश थी कि मेरे पास जो प्लेटफॉर्म है उस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल उस जुल्म सितम का आ, को गाने के लिए करूं। और मुझे लगता है कि आ, मैं कामयाब रहा बहुत हद तक और मैंने अपनी बात दुनिया के सामने रखी। मत समझना कि मैं गीत गाता रहा, मैं तो ज़ख्मों का मैं तो ज़ख्मों का मातम मनाता रहा, ये समझ करके जालिम पिघल जाएगा, मैं तरन्नुम में मातम मनाता रहा। तो मैं मातम मनाता था, लोग उसको सुनते थे, पसंद करते थे।
क्या बात, क्या बात है। <clears throat> मैं जुल्म पर मातम मना रहा था, लोग सुनते गए, उसको पसंद कर। ये जुल्म हो किस पर रहा है?
समाज में हाशिए पर मौजूद हर इंसान पर, वो हिंदू भी है, मुसलमान भी है, सिख भी है, ईसाई भी है, और सिस्टम कर रहा है, इसमें कोई दौरा नहीं, आज भी कर रहा है। और उससे एक बहुत लंबी लड़ाई लड़ने की ज़रूरत है। और सबसे बड़ी जिम्मेदारी है कलमकारों की। कलमकार जो है वो सत्ता का अस्थाई विपक्ष है।
हमारी जिम्मेदारी है कि जब मैं शायर बन के बोलूं तो फिर हाकिम से आंख मिला के बात करनी है, वो कोई भी हो, वो हमारा अपना हाकिम क्यों ना हो, तब मैं उससे भी आंख मिला करके बात करके बोलूँगा। जब मैं 2010, 2011, 2012, 14 में शेर लिख रहा था, नज़में लिख रहा था, जो नज़्म मेरे इंट्रोडक्शन में उन्होंने सुनाई कि माँ हम भी तेरे बेटे हैं, वो मैंने 2011 में लिखी थी। मैंने मदरसे की नज़्म 2012 में लिखी। उसके बाद हालात जैसे जैसे बदलते गए, मैंने कोशिश की कि मैं अपने कलम के साथ इंसाफ करता रहूं। सिस्टम जुल्म करता है, इन दिनों थोड़ा बढ़ गया है, आप लोगों ने दिखाना कम कर दिया है, तो हमें और ज़ोर से बावाज़े बुलंद बोलना पड़ता है। बस इतनी सी बात।
लेकिन चूंकि आपने ये चर्चा छेड़ी है तो आप क्या दोहरा जीवन जी रहे हैं? क्या इमरान को खुद एक शायर को एक पार्टी का गुलाम बनना पड़ा ताकि उनकी आवाज़ मैग्नीफाई हो? कई शायर ऐसे हैं जो आज भी ये मानते हैं कि हमें पार्टी और सियासत से कुछ नहीं लेना देना, और उनकी कलम में क्या कम ताकत है।
आ, अंजना जी, अंजना जी, अंजना जी, पहले तो आपके सवाल में जो शब्द है, आप आज तक में नौकरी कर रही हैं तो आज तक की गुलाम थोड़े ही हैं। मैं एक पार्टी के साथ काम कर रहा हूं, हम किसी संस्थान के साथ काम करते हैं, संस्थान हमें सम्मान देता है, हम संस्थान की विचारधारा के साथ सहमत होते हैं, तब तक साथ चलते हैं। जिस दिन हमें लगेगा कि संस्थान हमारी विचारधारा से सहमत नहीं है, हमारी शर्तों को नहीं मान रहा है, उस दिन यह हो सकता है, मैं, मेरा अपना जो उसूल है कि मैं पार्टी तो नहीं बदलूंगा, राजनीति छोड़ दूंगा।
हम्म, लेकिन, लेकिन क्या राजनीति में आना जरूरी हो गया था इमरान के लिए?
हमारी अपनी एक दुनिया है,
क्योंकि बहुत सारे शायर ऐसे हैं जो मानते हैं कि अपनी कलम को आज़ाद रखना किसी भी एक पार्टी की विचारधारा से उनकी पूरी जिंदगी का लक्ष्य होता है।
बिल्कुल जरूरी हो गया था। नहीं, देखिए, आप जिस दौर में जी रहे हैं, इस दौर में अगर आप ये कह रहे हैं कि आप तटस्थ हैं तो आप सबसे बड़ी सियासत कर रहे हैं। ये कहना कि मेरा सियासत से कोई लेना देना नहीं है, ये सबसे बड़ी सियासत है। जो भी ये कह रहा है वो सबसे बड़ी सियासत कर रहा है, वो अपने आप को सबका रखना चाहता है। और मेरा अपना मानना है कि या तो इधर खड़े हो जाओ या तो उधर खड़े हो जाओ। आज का दौर ऐसा है कि आप सिर्फ जुल्म को बुरा मत कहो, जालिम को बुरा मत कहो, जो अच्छा है उसका साथ भी दो।
हम्म,
हम सिर्फ फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टा पे एक पोस्ट कर देते हैं, ये मामला हुआ, ये बड़ा गलत हुआ, जिसके साथ गलत हुआ उसके साथ खड़ा कौन होगा? अगर सारे लोग एक, एक सोशल मीडिया पे एक पोस्ट करके अपनी जिम्मेदारी से अलग हट जाएंगे तो मुझे लगता है कि साथ देने वालों की कमी आ गई। पहले होता था बड़े-बड़े प्रोटेस्ट होते थे, आंदोलन होते थे, हुकूमतें झुकती थीं। अब क्या है कि हमने फेसबुक पे एक पोस्ट लिख दिया, ट्विटर पे एक ट्वीट कर दिया, हमें लगता है हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर ली। नहीं, हमें सड़क पर भी उनका साथ देना है। और अगर मैं संसद में भी गया हूं तो मैंने सबसे पहले यूनिवर्सिटी के बच्चों की फीस वृद्धि के खिलाफ संसद में जो पहली स्पीच की मैंने वो वहां पे की। मैं वहां पर हिंदू मुसलमान बन के नहीं गया, मैं वहां एक युवा बन के गया हूं और मैं लगातार जिस पर भी जुल्म हो रहा है उसके खिलाफ बोल रहा हूं।
एक पुरानी आपकी शायरी है जो लोग बहुत वायरल कर रहे हैं, उसकी दो लाइनें आपको सुनाकर आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पे। ये एक शायर का दावा है, कभी भी रद्द नहीं होगा, तेरे कद के बराबर अब किसी का कद नहीं होगा। इलाहाबाद वालों मेरी बात याद रखना, तुम कई सदियों तक कोई अतीक अहमद नहीं होगा।
बड़ा पुराना सवाल है और बड़ी पुरानी कविता है ये। मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ रहा था, फ्री स्टाइल मतलब गांव से आया था। वो आ, शाहिद का एक शेर है कि जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूँ मैं, क्या करूँ मजबूरियाँ हैं गांव से आया हूँ मैं, मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखूँ तेरा ज़र्फ, ऐ समंदर किसने तुझसे कह दिया प्यासा हूँ मैं। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आया पढ़ने के लिए, किसी धन्ना सेठ की औलाद नहीं था, राजनीतिक परिवार नहीं था, खानदान में कोई शायर नहीं था, तो मुझे तो मंच चाहिए थे। जो भी मंच मिलता था उस पर चढ़ता था, अपनी प्रतिभा दिखाता था, पेमेंट लेता था, घर जाता था। एक वक्त आने के बाद आपको समझ में आता है कि आपकी वैचारिकी क्या है, आपकी विचारधारा क्या है, आपको किन मुद्दों पे लड़ना है। अच्छा, कवि सम्मेलन और मंचों के एक उसूल हैं, आप आप मंच समझती हैं, यहाँ आने पे आपने दो चार जुमले बोले, उसके बाद लोग कनेक्ट हुए ना, वरना लोग तो संगीत के असर में थे। तो हम जब मंच पे आते थे तो लोग मुख्य अतिथि के असर में हैं, तो हमने मुख्य अतिथि के लिए चार पंक्तियां सुनाई, उसके बाद फिर वो सुनाया जो हमें सुनाना था।
अच्छा, तो समा बांधते थे आप।
ये वही था। हाँ, इसको समा बांधना ही कह सकते हैं। भीड़ को अपने से जोड़ने के लिए आपको चला वो तीर जो बेहतर तेरी जबान में है, किसी की आंख में जादू तेरी जबान में है। तो हमारी आंख में तो जादू नहीं है, लेकिन जबान में जादू जगाने के लिए ये सारे तिकड़म अपनाने पड़ते थे।
क्या बात है, आपने खुद ही कह दिया तिकड़म अपनाने पड़ते थे। सच्चाई भी शायद शायर की सबसे बड़ी ताकत होती है, अगर पूरी जिंदगी वो उसको किसी पार्टी में रहते हुए भी संभाल कर रख सके। फिर
मैं पूरी कोशिश करूंगा, ये आवाम से वादा है मेरा।
क्या बात है। तो अब मुझे लगता है कि यही लोग जो आपके लिए तालियां बजा रहे हैं अब कुछ सुनना चाहते हैं। कितने लोग सुनना चाहते हैं? एकदम इमरान प्रतापगढ़ी अनसेंसर्ड। और भूल जाइए कि नेता हैं, भूल जाइए कि किस दरबार पे जाकर, मतलब किस पार्टी के साथ जाकर आपको काम करना पड़ता है।
देखिए, उन्नीस सौ उन्नीस सौ छप्पन में, हाँ उन्नीस सौ छप्पन में संयुक्त राज्य अमेरिका के उस समय राष्ट्रपति नहीं बने थे यूएस के जॉन एफ कैनेडी। वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक छात्रों से बातचीत कर रहे थे, तो उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि अगर हर राजनेता को शायरी और कविता आने लगे, पोएट्री आने लगे, और हर राजनेता पोएट्री और शायरी करने लगे, तो ये दुनिया जिंदगी जीने के लिए और खूबसूरत हो सकती है।
तो आपने कितनों को सिखाया ये बताइए। अब असल बात ये है, राहुल जी को भी सिखा रहे हैं, नहीं सिखा रहे हैं?
आप देखिए, सबसे पहले तो मैं देश की पार्लियामेंट में पहुंचा हूं, और पिछले दो साल की पार्लियामेंट की तमाम जो स्पीचेस हैं उठा के देखिए, आपको लगेगा कि सारे लोग शायरी सुना रहे हैं। खड़गे साहब शायरी सुना रहे हैं, धनखड़ साहब शायरी सुना रहे हैं। एक दिन तो धनखड़ साहब ने, यानी चेयरमैन साहब ने राज्यसभा के फाइनेंस मिनिस्टर से कहा कि क्या इमरान प्रतापगढ़ी की शायरी पे टैक्स लग सकता है क्या? वो आप वो वीडियो उठा करके देखिएगा। तो आप कोई भी शेर सुनाता है जिसको मैंने शेर ना भी लिख के दिया हो तो चेयरमैन साहब को ये लगता है कि मैंने ही लिख के दिया होगा। तो एक शायराना सा माहौल बना है और मुझे लगता है कि ये अच्छी बात है, एक अच्छा माहौल बन रहा है। और ऐसा माहौल मुझे लगता है कि मोदी जी भी शायरी सुनाते हैं कभी-कभी। सुषमा स्वराज जी थी तो बहुत अच्छे अच्छे अशार सुनाती थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब अच्छे अशार सुनाते थे, हाँ लालू जी थे तो बहुत शानदार माहौल रहता था सदन का।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे।
आडवाणी जी ने भी कभी-कभी शायरी सुनाई है। तो मुझे लग रहा है कि आने वाले दिनों में और कुछ लोग सुनाने लगेंगे। मैं तो कोशिश करूंगा कि राहुल जी भी सुनाने लगे।
अब आडवाणी जी का क्रेडिट, अब आडवाणी जी का क्रेडिट मत लेने लगिएगा आप।
हम किसी की क्रेडिट नहीं ले रहे हैं, उसकी क्रेडिट हम आपको दे रहे हैं,
<laughs>
हम उनकी क्रेडिट नहीं लेंगे।
कुछ सुनाइए।
हाँ, मैं आपका हुक्म है, मैं सुन नहीं पाए बेजुबानी को, आप समझे नहीं कहानी को, सुन नहीं पाए बेजुबानी को, आप समझे नहीं कहानी को। ये जो आतिश परस्त फिरका है, आप आग और पानी की बात कर रही थी, ये जो आतिश परस्त फिरका है, बद्दुआ दे रहा है पानी को, आप समझे नहीं कहानी को, और ढूंढ लेती है। मैं दुबई के एक मुशायरे में था तो वहाँ सारे आसपास पूरी एशिया के लोग सुनने आते हैं, उसमें पड़ोसी मुल्क के भी कुछ आ, सामने बैठे हुए थे। तो मैंने कहा भाई सरहद के इस पार का इमरान हो या सरहद के उस पार का, मैं एक शेर पढ़ रहा हूँ, आपको सच्चा लगेगा कि ढूंढ लेती है हथकड़ी एक दिन, ढूंढ लेती है हथकड़ी एक दिन, ढूंढ लेती है हथकड़ी एक दिन, खेल समझो ना हक बयानी को, आप समझे नहीं कहानी को। और मेरी नई नस्लों आपके नाम ये शेर कि आप चुपचाप जुल्म सहते हैं, आप चुपचाप जुल्म सहते हैं, आप चुपचाप जुल्म सहते हैं, क्या हुआ आपकी जवानी को, क्या हुआ आपकी जवानी को, बद्दुआ दे रहा है पानी को। जी
क्या बात है, तालियां बजाइए भाई, जबरदस्त। मतलब मुझे लगता है कि हर कोई एक उम्र में, और आपने युवाओं को खास तौर पर कहा तो सबके अंदर बहुत आग जलती है, बहुत जोश रहता है, धीरे धीरे लेकिन वो समझता है कि व्यावहारिक तरीका क्या है जीने का। हर ये हर किसी को अपना अपना मिला हुआ है हक। अब मेरा प्रश्न आपसे ये है कि कई बार हम देखते हैं कि सोशल मीडिया हो, कई जगह कई बार आपके पीछे भी पड़ते हैं, मतलब एक अलग ब्लड हंटिंग वहाँ होती है। क्या एक ऐसी परिस्थिति बन सकती है जिसमें हर तरह की विचारधारा का सम्मान हो? मैं मानती हूँ कि कई लोग सोशल मीडिया पर सिर्फ इसलिए अब आते हैं क्योंकि उनको ब्लड हंटिंग किसी की करनी होती है। मतलब हम कहते हैं कि सड़क पे लिंचिंग ना हो, लेकिन सोशल मीडिया पर एक अलग किस्म की लिंचिंग होती है लोगों की, और सिर्फ उनकी विचारधारा की वजह से। बीच का रास्ता क्या हो सकता है एक शायर की नज़र से?
देखिए, सबसे पहली बात तो मैं अपनी नई नस्लों से एक बात कहूंगा, सोशल मीडिया आपकी बात पहुंचाने का एक जरिया भर है, बहस का प्लेटफॉर्म नहीं है। वहां बहस मत करिए। आपको ट्वीट करना है, आपको फेसबुक पे कुछ लिखना है, इंस्टा पे कुछ लिखना है, लिख दीजिए, डाल दीजिए, अपनी बात पहुंचा दीजिए, उस पर रिप्लाई करने मत जाइए, कमेंट पढ़ने की जबरदस्ती कोशिश मत करिए, और पढ़िए भी तो किसी को रिप्लाई मत करिए। आप रिप्लाई करेंगे और आप सोचेंगे कि सामने वाला आपसे सहमत हो जाए, तो वो तो ऑलरेडी उसका तो काम है ना, वो एक पूरी पेड टीम बैठी है। तो ऐसे में उससे बहस मत करिए, लड़िए मत, अपनी बात रख दीजिए तो शायद बचे रहेंगे, वरना हम सबको झेलना पड़ता है और बहुत सारे लोगों पे इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। हम लोग तो ऐसी दुनिया से आए हैं गांव में कि अगर आपके खिलाफ आपके अच्छे-अच्छे जो पोस्ट हैं उस पे जो कमेंट आते हैं उसको अगर मतलब माँ और पिताजी पढ़ लें तो शायद आपका सोशल मीडिया छुड़वा दें कि बंद करो ये सब, ये क्या तमाशा है।
हम्म,
लेकिन आपको जीना भी है, मीडिया तो आपको दिखाएगा नहीं, तो सोशल मीडिया का सहारा भी लेना है। तो ऐसे में हमारे पास माध्यम क्या है? हमें लोगों के पास जाने के लिए एक तो मंच है, दूसरा वो वाला प्रपंच है, तो उससे निपटना ही है, तो आप कैसे पार पा सकते हैं?
वो जिसका जिक्र फसाने में था ही नहीं, वो बात इन साहब को बड़ा नागवार गुजरी है। अब बैठे भी हमारे मंच पे हैं, बताइए, यही सुंदरता है।
कैसी बात कर रहे हैं? ये नया भारत है, ये घर में घुस के मारता है।
यहां पे बैठे हैं, मंच हमारा है, और फिर भी शिकायत कर रहे हैं कि हम इनको दिखाते नहीं हैं।
मजाक नहीं, नहीं, कोई शिकायत नहीं कर रहा हूं। हम लोगों के बीच में बहुत सामान्य बातचीत हो रही है, तो आपको आ, आ, सामान्य तरीके से ही मैं बात कह रहा हूं। मैं जब मीडिया की बात करूं तो देखिए, मैं कलम का आदमी हूं, तो जाहिर सी बात है मेरी शिकायत भी अपने परिवार के लोगों से ज्यादा होगी।
बिल्कुल,
साहित्यकार हो
पर हमारी भी तो शिकायत है, आजाद रहते हैं, देते हैं अपनी कलम को, क्या धार थी। अब ऐसा लगता है बिल्कुल वही कर रहे हैं हम लोग, वही कर रहे हैं, और इसीलिए आप भी मजबूर होते हैं इस मंच पर आने के लिए।
आप, स्वतंत्र, आप स्वतंत्र पत्रकारिता चलिए शुरू करिए, छोड़ दीजिए संस्थान, छोड़ दीजिए संस्थान। देखिए, मैं, मैं, मैं सड़क पर देखिए,
आप भी मजबूर होते हैं क्योंकि आज तक जैसा मंच है नहीं। इमरान प्रतापगढ़ी जी, आप भी जानते हैं आज तक जैसा मंच है नहीं।
देखिए मैं एक बार
मैं महाराष्ट्र गई, शरद पवार से लेकर नाना पटोले ने मुझे इंटरव्यू दिया। क्यों दिया? क्योंकि उनको पता है कि हमारी क्रेडिबिलिटी और सर्वश्रेष्ठता पूरी दुनिया में धमक रखती है और वो किसी एक व्यक्ति के बोलने से ना तो ऊपर चढ़ती है ना गिरती है।
देखिए,
कुछ चीज़ें स्थायी होती हैं, तभी आप भी आए हैं, आपके कुछ प्रशंसक आगे की कतारों में बैठे हैं, वो भी इसीलिए आए हैं क्योंकि उनको पता है कि यहाँ पर से जो हम वीडियो एडिट कर कर के डालेंगे वो वायरल होगा।
अंजना जी देखिए, तुम्हारी बज़्म के बाहर भी एक दुनिया है, मेरे हुजूर बड़ा जुर्म है ये बेखबरी। आज तक बहुत अच्छा संस्थान है, मैं किसी एक संस्थान को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं।
तो बाकियों का भड़ास यहाँ मत निकालिए।
हम यहां, हम यहां अगर आए हैं ना तो आपने हमें बुलाया है, हम तब आए हैं।
बिल्कुल, हमारे मेहमान हैं आप, हमने खास बुलाया आपको।
हम सिफा कितने सांचों में ढल के आए हैं, कितने सांचों में ढल के आए हैं, ख्वाब की तरह पल के आए हैं। तुम सिफारिश से जहां पहुंचे हो हम वहां खुद ही चल के आए हैं। तो हमें तो बुलाया गया, हमें तो बुलाया गया है।
तो, तो, तो
और मैं आने और बुलाने के इस बहस में नहीं पड़ना चाहता, लेकिन मैं एक बात यह कहना चाहता हूं कि नेता, नेता देखिए, नहीं मैं बात पूरी, मैं बात पूरी, मैं बात पूरी कर लूं उसके बाद, मैं बात पूरी कर लूं उसके बाद।
लेकिन एक सेकंड, आपने एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अब सुनिए। नहीं, आपने आरोप लगाया, आप, मैं, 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 मैं बोलूं। आपने बोला, आपने बोला, नहीं, एक सेकंड, आपने सिफारिश कहा तो सिफारिश पर मैं भी तो एक कविता सुनाऊंगी।
देखिए मैं बात, मैं आपको पूरा मौका दूंगा, मैं आपकी बात का जवाब भी दूंगा। देखिए मैं, मैं आपके लिए ना, नहीं मैं आपकी कविता बाद में सुनूंगा।
नहीं, आप सुनिए। मैं उस माटी का वृक्ष नहीं जिसको नदियों ने सींचा है, बंजर माटी में पलकर मैंने मृत्यु से जीवन खींचा है।
वाह,
याद रखिएगा, सिफारिशों वाले और होंगे।
हाँ तो कविता पूरी हो गई। अब मैं बात जो कह रहा था कि यहां बुलाने और आने का सवाल नहीं है। नेता और मीडिया दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। आप हैं तो हम हैं, हम हैं तो आप हैं।
बिल्कुल,
बिना हमारे आपका भी वजूद नहीं है और बिना आपके हमारा भी वजूद नहीं है।
क्या बात,
हम दोनों एक दूसरे की जरूरत हैं, तो हम दोनों एक दूसरे को उसी रूप में कबूल करें, हम आपस में लड़ें नहीं।
बिल्कुल।
तो हमें बुलाया गया तब हम आए। फिलहाल आपकी कविता बहुत अच्छी थी, आपकी कविता बहुत अच्छी थी, लेकिन नो डाउट आज तक बहुत शानदार कर रहा है और ये कल तक बहुत शानदार करता रहेगा, मुझे पूरा विश्वास है।
बिल्कुल, आप हमारे मेहमान हैं, सिर आंखों पर आपका, आपकी यहाँ मौजूद। पर वैसे भी आप, हाँ देखिए, यही तो है कि आग भी जब प्रशंसा करने लगे या पानी, व्हाटएवर you choose, पर आग और पानी के बीच में समझौता होना भी नहीं चाहिए।
नहीं नहीं, मैं, मैं प्रशंसा करूंगा, मैं आपकी, मैं आपकी पत्रकारिता की प्रशंसा करता हूं, इसमें कोई दो राय नहीं।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
आप अच्छी पत्रकारिता करती हैं और हम, हम सब युवा हुए हैं आपको देख देख करके, आपको सुन सुन करके।
ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि मुझे देख देख कर आप जैसे लोग जवान हो गए, शायर भी बने और फिर नेता भी बन गए।
भाई जाहिर सी बात है, हम एक, एक वक्त में ज, जब यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे तो हमें मतलब कुछ चंद लोग हैं, चुनिंदा लोग हैं जिनकी पत्रकारिता सुन रहे थे हम लोग, और हमें लगा कि पत्रकारिता की पढ़ाई करनी चाहिए, तो उसमें आपको क्रेडिट देता हूं मैं इस बात के लिए।
Thank you so much, बहुत अच्छा,
अब राजनीति में आ गया, पार्लियामेंट में चला गया, लेकिन उम्र तो कम ही है ना।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
वजन बढ़ गया, राजनीतिक वजन कह रही हूं मैं। अगले प्रश्न पर आते हैं। अब मुझे लगता है कि सियासत पर हम लोगों ने आग पानी बहुत कर लिया। एक चैलेंज है, थर्टी सेकेंड्स रील वाला चैलेंज, जो इस जनरेशन को ग्रस्त कर रहा है।
हम्म।
उनको पता भी नहीं चल रहा और वो एडिक्टेड हो रहे हैं। वॉशरूम जाते हैं तो, स्कूल जब जा रहे होते हैं तो क्लास में तो शायद मोबाइल ले लिया जाता है, फिर घर पहुंचते पहुंचते वो चैलेंज आप जैसे शायर कैसे कैसे उसको काउंटर करेंगे? और एआई का चैलेंज, दोनों पर आपकी राय क्या है?
देखिए, मैं मैं गांव से आया था, मुझे तो एक टाइम था कि जब ऑर्कुट का ज़माना था, उस ज़माने से सोशल मीडिया, मैंने कहा ना, अखबार में एक आपका नाम छप जाता था किसी कवि सम्मेलन मुशायरे की रिपोर्ट में, तो लगता था कि हमने दुनिया जीत ली।
ओहो,
लेकिन एक वक्त के बाद समझ में आया कि वो पर्याप्त नहीं है। उसके बाद सोशल मीडिया का कैसे इस्तेमाल हो, इस पे काम शुरू किया। तो हम तो जो हैं, हमारे जैसे लोग जो हैं, वो वो अमीर इमाम का एक बहुत अच्छा शेर है कि आए हैं और शान से आए हुए हैं हम, आए हैं और शान से आए हुए हैं हम, मिट्टी में आसमान से आए हुए हैं हम, सीना महक रहा है तो हैरत है किस लिए, फूलों के खानदान से आए हुए हैं हम। तो दरअसल हम आए उसी दुनिया से, हमें तो सोशल मीडिया नहीं बनाया। सच बात यह है कि YouTube पे वीडियोस वायरल हो गए, वरना तो एक कॉकस था शायरों का, कवियों का, वो आपको मंच कभी लेने ही नहीं दे रहे थे।
I agree, I agree. ज्यादा डेमोक्रेटाइजेशन हुआ, जो छोटे-छोटे कवि थे वो, हाँ
तो लड़ाई ही अलग थी हमारी, तो लड़ाई ही अलग थी, हम किसी गुट का हिस्सा नहीं थे कवि सम्मेलन मुशायरों में। तो या तो दो शर्तें थी, या तो आप उनका बैग उठाइए या तो उनका गिलास उठाइए, हम दोनों से बचे हुए थे। तो उस बचत की वजह से सब दुश्मन थे। लेकिन ये तो भला हो सोशल मीडिया का कि आवाम तक पहुंची। फिर आयोजक पे इतना दबाव रहता था कि भाई इमरान प्रतापगढ़ी को बुलाओ, एक नया सा लड़का आया है, वो अच्छा पढ़ता है। तो उस दबाव की वजह से हम यहां तक पहुंचे, मैं तो मानता हूं। तो सोशल मीडिया का वो दबाव है, उसे प्यार से हैंडल करिए, उस पर अच्छी अच्छी चीजें लिखिए। तीस सेकंड, अब हमें तो पार्लियामेंट में जीरो आवर तीन मिनट में बोलना पड़ता है, लंबा सा भाषण है, तीन मिनट में पूरा करना है। तो अभी तो पार्टी की तरफ से मैं तो बहुत युवा हूं, तो हमारे तमाम सीनियर्स राज्यसभा में है, तो टाइम ही नहीं मिलता पार्टी वाला। तो अब आपको अपनी प्रेजेंस भी दिखानी है, तो तीन मिनट में अपनी बात कैसे रखें, तो वो बिल्कुल तीस सेकंड वाला ही मामला है वहां के लिए तीन मिनट। तो उसमें कोशिश करते हैं कि अपनी बात रख पाएं और एडजस्ट कर लेता है इंसान धीरे धीरे। ये दौर भी खत्म हो जाएगा। ये जो नई पीढ़ी है ना, ये बहुत दिन तक किसी चीज को सर आंखों पे नहीं बिठा के रखती, ये उतार देगी बहुत जल्दी। रील वाला खुमार भी उतर जाएगा, मुझे पूरा यकीन है।
क्या बात है। वो पीछे से कोई मुझे कह रहा है कि कुछ सुनना चाहते हैं वो लोग, क्योंकि अब हम अंत की तरफ बढ़ रहे हैं और इमरान जी यहाँ बैठे हैं तो एकदम लय में।
हाँ, मैं नज्म बिल्कुल बिल्कुल सुना देता हूँ, मैं एक नज्म सुनाता हूँ। अच्छा, उस पर सुनाएं? नहीं नहीं, ये आज ये एक सिस्टम बना हुआ है, इसी पे चलने दीजिए। एक नज्म सुनाता हूँ। एक दिन हुआ क्या कि पार्लियामेंट में नए नए गए हैं तो थोड़ा चीखना चिल्लाना ज़्यादा, जोश ज़्यादा है, तो एक साथ एक सौ छियालीस सांसद सस्पेंड किए गए, याद होगा आपको।
इतिहास में पहली बार विपक्ष के 146 सांसद राज्यसभा और लोकसभा मिला के सस्पेंड हुए। हम निकले तो मीडिया के साथ ही बाहर खड़े थे, तो उन्होंने व्यंग्यात्मक तरीके से कहा कि सस्पेंड हो गए। तो हमने कहा भाई आज सस्पेंड ना हुए होते तो अपनी नज़रों में गिर जाते, ऐसा लगता कि बुजदिलों में नाम शुमार हो रहा है, बहादुरों में नहीं। तो बोले आप शायर हैं, शायरी की भाषा में बताइए। तो एक नज्म कही मैंने वहीं पर कि जख्म पर जख्म खा के निकले हैं। ये संगीत वाले भी जो साथी बैठे हैं मुझे उनका भी साथ मिले कि जख्म पर जख्म खा के निकले हैं, हाँ मगर मुस्कुरा के निकले हैं। सर झुकाने का हुक्म जब आया, सर झुकाने का हुक्म जब आया, और भी सर उठा के निकले हैं, और भी सर उठा के निकले हैं। और सस्पेंड होके आए थे तो गुस्सा था, तब ये शेर पढ़ा कि हर सितम का जवाब आएगा, देखना इंकलाब आएगा। कल आ ही गया ना कि हर सितम का जवाब आएगा, देखना इंकलाब आएगा। अच्छे दिन का किए थे जो वादा, उनका दिन भी खराब आएगा, उनका दिन भी खराब आएगा। हम तो निकले हैं मुस्कुराते हुए, हम तो निकले हैं मुस्कुराते हुए, और वो तिल मिला के निकले हैं, और भी सर उठा के निकले हैं। जी
क्या बात है, ये बात आपको जुदा करती है बाकी राजनेताओं से। मुझे लगता है कि आप हर तरह की बात करते हैं, आप आवाम की भी आवाज़ बनते हैं। एक पार्टी में रहकर ये कर पाना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन आपकी
नहीं, मैं अंजना जी ये चीज़ क्लियर कर दूं, मुझे बहुत खुशी है और मैं इस मंच पर अपनी लीडरशिप की प्रशंसा भी करूंगा कि कभी मुझसे ये नहीं कहा गया कि इमरान तुम मुशायरों में जाके क्या पढ़ रहे हो, तुमने ये क्या बोल दिया, यहाँ पाबंदी, ये मत करो, ऐसा मत करो, भाषण क्या दे रहे हो, किस विषय पे बोल रहे हो। मैं बहुत जिम्मेदारी से और ईमानदारी से कह रहा हूँ कि मुझे आज तक मेरी पार्टी में किसी नेता ने यह नहीं कहा कि तुम इस विषय पे बोलो, इस विषय पे मत बोलो। उन्हें भरोसा है और शायद मैं उसके साथ न्याय कर रहा हूं। मैं कवि सम्मेलन मुशायरों में जाता हूं, सारे विषयों पे कविताएं पढ़ता हूं और मुझे कभी नहीं रोका जाता। हाँ, जब मैं राजनीतिक मंचों पे खड़ा होता हूं तो राजनीतिक लहजे में बात करता हूं। वहां मैं शेर पढ़ता हूं कि खौफ नहीं जिसे मुरझाने का, मैं उस गुल के साथ खड़ा हूं, कैसा भी दौर आए लेकिन मैं राहुल के साथ खड़ा हूं।
कल भी खुल के साथ खड़ा था, आज भी खुल के साथ खड़ा हूं, कैसा भी दौर आए लेकिन मैं राहुल के साथ खड़ा हूं। तो मैं वहां अपनी बात रखता हूं, लेकिन बाकी जगह पे मुझे स्वतंत्रता है। इतनी तारीफ मैं कांग्रेस पार्टी की इसलिए करूंगा अपने, मैं वहां उनका सांसद होने के नाते, कि मुझे कहते हैं कि आप कवि सम्मेलनों में जाया करो, आप अपना बेस जो है, जो अपनी पुरानी आपकी दुनिया है, उस दुनिया को छोड़ो मत, राजनीति में आकर के पूरी तरह से राजनीति के मत हो जाओ। मुझे ये चीज, मतलब ये राहुल जी ने मुझसे कही है, मैं इस मंच पे ये मतलब बता रहा हूं, तो मुझे ये चीज अच्छी लगती है। वो इतनी स्वतंत्रता वहां पर है कि आप लिख पढ़ सकते हैं, बाकी जगहों पे मुश्किल है।
तालियों के साथ बहुत बहुत अभिनंदन इमरान प्रतापगढ़ी जी, आप मंच पर आए आज तक के हमारे मेहमान हैं।
शुक्रिया, मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
और लीजिए,
क्या कह रहे हैं?
वो क्या कह रही हैं? वो कह रही हैं कि हम खड़े हैं मोदी जी के साथ।
तो अच्छी बात है, मैं कहां करूं, हालांकि वो खड़ी नहीं हो तो बैठी हैं, वो तो खड़ी नहीं हो तो बैठी हैं,
मोदी मोदी के नारे लगा रहे हैं वो लोग, लेकिन देखिए हर तरह की विचारधारा होती है।
अच्छी बात है, लगाएं। मुझे, मुझे तो अच्छा लग रहा है ना कि मैं उनके बीच में आके भी कविताएं सुना रहा हूं। ये मेरी ताकत है कि मैं, ये शब्दों की ताकत है कि मैं उनके बीच में भी खड़ा होकर के कविताएं सुना रहा हूं, और मैं सुनाऊंगा, ये तो अच्छी बात।
क्या बात, इसी
मैं तो पार्लियामेंट में मोदी जी बैठे रहते हैं तब उनको भी सुनाता हूं। मैं तो उनसे पूछता हूं कहां सोया है चौकीदार, विजय माल्या नाक के नीचे से हो गया फरार, कहां सोया है चौकीदार, मैं तो पूछता हूं।
ठीक है, ठीक है। जो लोग यहाँ पर आए हैं आप सभी का बहुत धन्यवाद।
तो मैं तो ये करूंगा ही।
सबकी विचारधारा अलग हो सकती है, आप मोदी मोदी के नारे, आप इमरान के नारे लगा रहे हैं, लेकिन एक मंच पर बैठे और सबका सम्मान करें
यही तो अच्छी बात है कि अलग-अलग विचारधाराएं एक मंच पे बैठे हैं, सबका हम सम्मान करें, और मुझे भी सम्मान है, मैं उनका सम्मान करता हूं, उन्होंने मेरी कविताओं पे ताली बजाई, उनका शुक्रिया अदा करता हूं।
जी।
यही तो शब्दों की ताकत है।
इसी के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
तालियों के साथ, तालियों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।